मित्रों, आज भी इस धरती पर कुछ ऐसे मंत्र और उपाय छुपे हुए हैं जो आपको रातों रात माला माल बना सकते हैं। आज मैं आपको सुपारी का एक ऐसा उपाय बताऊँगा जो आपकी किस्मत बदल देगा, आपकी हाथों की लकीरें बदल देगा और देखते ही देखते आपको धनवान बना देगा। मित्रों, आपको तीन सोपारी लेना है, उन्हें अपने भगवान के मंदिर में रखना है, दोनों हाथों को जोड़ना है, एक मंत्र का जाप करना है, ओम हिम क्लीम माता महालक्ष्मी धन देही देही नमः स्वाहा। इस मंत्र का 121 बार जाप करना है। अब वो कोई साधारण सुपारी नहीं है, बहुत ही तेजस्वी अभिमंत्रित मंत्र से तैयार की गई सुपारी बन चुकी है। अब आपको करना क्या है, तीन सुपारी आपके पास है, एक सुपारी को उठाकर जहां पर आप धन संपदा रखते हैं, पैसे रखते हैं, आपकी तिजोरी अलमारी वहां पर रख देना है। एक सुपारी को आपका जो भगवान का मंदिर है घर में, उसके नीचे रख देना है, लाल वस्त्र के नीचे। जो आखिरी सुपारी बची हुई है उसको उठाना है, अपने घर के बाहर जाना है, वहां पर एक छोटा सा गड्ढा खोदना है और जमीन में उस सुपारी को गाड़ कर इसी मंत्र का दो बार जाप कर लेना है। ये कोई साधारण उपाय नहीं है। इस उपाय में इतनी शक्ति है, इतनी ताकत है कि इसका उपयोग करने मात्र से ही पैसा आपके घर में चुंबक की भांति खींचा हुआ चला आएगा। जो भी आप नया कार्य करेंगे उसमें आपको शत प्रतिशत सफलता मिलेगी। अगर आपके सर पर कर्ज है तो वो उतर जाएगा, आपके पर्स में पैसा टिकने लगेगा और अचानक आपको धन प्राप्ति होगी। अद्भुत उपाय।